दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आज 15 नवंबर है। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनचास में, यानी कि आज से ठीक 75 साल पहले, महात्मा गांधी की हत्या के दोष के आरोप में nathuram godse को फांसी की सजा सुनाई गई थी। यानी कि आज 75 साल हो गए जब गांधी की हत्या के दोषी nathuram godse और nathuram godse के साथ में नारायण आप्टे, इन दो लोगों को सजाए मौत दी गई थी। इन दोनों दोषियों को, जिनको दोषी ठहराया गया था महात्मा गांधी की हत्या का, इन दोनों दोषियों यानी कि nathuram godse और नारायण आप्टे, इन दोनों को हरियाणा के अंबाला जिले की सेंट्रल जेल के परिसर में दोनों को फांसी की सजा जो दी गई थी, यहां पर वो पूरी की गई। आप कहेंगे कि आज हम इस बात पे क्यों चलें या स्टोरी क्यों? तो Desh Rojana हमेशा से ही किसी भी बड़े जो घटनाएं होती हैं और उनका जो अगर वार्षिक कोई वर्षगांठ होती है तो उस पर हम आपसे बात किया करते हैं, चाहे वो महात्मा गांधी की शहादत की बात हो और चाहे फिर वो देश की अन्य राजनीतिक सामाजिक हस्तियों की, क्योंकि महात्मा गांधी से जुड़ा हुआ ये मामला था। महात्मा गांधी की हत्या का दोष था, आरोप था और आरोप के अंदर वो दोषी साबित हुए थे nathuram godse और उनके साथ दोषी साबित हुए थे नारायण आप्टे। कुल मिलाकर के 9 लोग ऐसे थे जिन पर महात्मा गांधी की हत्या का आरोप लगा था। 2 लोगों को फांसी की सजा हुई थी, सजाए मौत हुई थी। 5 लोगों को उम्र कैद की सजा हुई थी। एक को इसके अंदर उच्च न्यायालय में, हाई कोर्ट में जाने के बाद बरी किया गया और एक मात्र इसके अंदर ऐसे जो आरोपी बनाए गए थे जिनको निचली अदालत ने ही सुनवाई के दौरान दोषमुक्त कर दिया, वो थे वीर सावरकर, सावरकर, वीर दामोदर सावरकर। 30 जनवरी 1948, यानी कि जब भारत आज़ाद हुआ, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब देश अलग हुआ, देश का बंटवारा हुआ और उस बंटवारे के बाद में महात्मा गांधी जब गए थे बिरला मंदिर के अंदर पूजा उपासना के लिए, तो वहाँ पर उनको गोली मार दी गई थी और गोली मारकर उनकी हत्या कर, कर दी गई थी। उस दौरान जब महात्मा गांधी की हत्या हुई थी तो खासकर महाराष्ट्र के इलाके में काफ़ी दंगे भी हुए थे, फसाद भी हुए थे, हंगामे भी हुए थे, क्योंकि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि से नवाजा गया था। हालांकि कहीं भी इतिहास के अंदर ये बात आती नहीं कि उनको राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी, लेकिन उनको आज तक सभी बापू के नाम से नवाजते हैं, चाहे वो बापू की नीतियों को, बापू के कार्यक्रमों को, यानी कि महात्मा गांधी के कार्यक्रमों को पसंद करते हो या उससे कहीं विरोधाभास हो।
जब फांसी की सजा सुनाई गई और जब उनको फांसी के फंदे पर ले जाया जा रहा था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को अंबाला जेल के अंदर, तो उस समय nathuram godse और नारायण आप्टे, इन दोनों लोगों ने नारा लगाया था, अखंड भारत अमर रहें। godse की आवाज़ कुछ, जो इतिहास के पन्नों में दर्ज है कि godse की आवाज़ कुछ मध्यम थी और नारायण आप्टे की आवाज़ बुलंद थी। godse ने कहा था अखंड भारत और आप्टे ने कहा था अमर रहे। फांसी के लिए दो तख्ते बनाए गए थे जिन पर दोनों को एक साथ फांसी की सजा दी गई थी, जो उनको अदालत ने मुकर्रर की थी। और बाद में इनका जेल के अंदर ही अंतिम संस्कार किया गया और उनकी अस्थियों को घग्गर नदी में बहा दिया गया। ये आज से 75 साल पुरानी मामला, मामला था, 75 साल पुरानी घटना थी। मैं आपको बताता चलूं कि महात्मा गांधी की हत्या के मामले में 9 लोगों को आरोपी बनाया गया था। हालांकि उस समय तक जो फास्ट ट्रैक कोर्ट नहीं हुआ करती थी, लेकिन महात्मा गांधी की हत्या के आरोप में जो मामला चला था अदालत के अंदर, उसकी आठ, आठ महीने के अंदर सुनवाई पूरी हो गई थी और ट्रायल कोर्ट के अंदर जो सुनवाई हुई, उस सुनवाई के अंदर 9 लोग जो मैं आपको बता रहा हूं, उन 9 लोगों में से जो 9 लोग दोषी ठहराए गए थे, जो हत्या के आरोपी बनाए गए थे, जिनमें से जो दोषी साबित हुए वो nathuram godse और नारायण आप्टे, ये 2 लोग थे, इनको मौत की सजा दी गई। अगले थे मदन लाल पाहवा, इनको उम्र कैद की सजा मिली। गोपाल godse, इनको भी उम्र कैद की सजा मिली। विष्णु रामकृष्ण करकरे, विष्णु रामकृष्ण करकरे को भी उम्र कैद की सजा हुई। डॉक्टर दत्तात्रेय सदाशिव परचुरे, परचुरे को भी उम्र कैद की सजा हुई। इसके बाद में बाकी 3 लोग और थे, यानी कि ये जो 6 लोग हुए, इन 6 में से 2 को सजाए मौत और 4 को उम्र कैद। अगले जो लोग थे इनमें शंकर किस्तैया थे, इनको उम्र कैद की सजा हुई, लेकिन बाद में उच्च न्यायालय से इनको बरी कर दिया गया। और स-, आठवें जो थे जिनको आरोप लगा था, विनायक दामोदर सावरकर। विनायक दामोदर सावरकर ने अपनी पैरवी अदालत में खुद की और ट्रायल कोर्ट ने ही उनको दोषमुक्त कर दिया, यानी कि उनको जो आरोपी बनाया गया था वहां से आरोपी के दोष से उनको निपटा दिया गया, आरोपी के दोष से उनको मुक्त कर दिया गया। इस सारे घटनाक्रम के अंदर जो 9 दोषी बनाए, आरोपी बनाए गए थे, इनमें दिगंबर बड़गे एक वो थे जिनको सरकारी गवाह बनाया गया। 1948 की 30 जनवरी की यह घटना थी जब महात्मा गांधी की मौत हुई थी, महात्मा गांधी का मर्डर हुआ था। देश को आजाद हुए 6 महीने हो चुके थे। महात्मा गांधी दिल्ली के बिरला भवन, जो बिरला हाउस में प्रार्थना सभा में गए थे, उनके साथ में गुरबचन सिंह भी थे। और वहां महात्मा गांधी जब पूजा प्रार्थना कर रहे थे जाकर के, और अचानक एकाएक वहां से एक शख्स सामने आया और उसने 3 गोलियां सीधे महात्मा गांधी के सीने में उतार दी।
महात्मा गांधी की मौत हो गई मौके पर ही। और जिनकी पहचान हुई गोली मारने वाले के जो आरोपी की जो पहचान हुई वो nathuram godse के रूप में हुई। गोली मारने के बाद nathuram godse ने वहां से भागने की कोशिश भी की, लेकिन वहां मौजूद लोगों ने उनको पकड़ लिया और इसके बाद इस हत्या की साजिश में शामिल नारायण आप्टे और विष्णु करकरे गिरफ्तार किए गए। महात्मा गांधी की हत्या के छह दिन बाद मुंबई पुलिस सावरकर के शिवाजी पार्क स्थित घर पहुंची और वहां से सावरकर को जब हिरासत में ले रही थी तो वीर सावरकर ने, दामोदर सावरकर ने उनसे पूछा भी कि क्या आप मुझे महात्मा गांधी की हत्या के मामले में गिरफ्तार करना चाह रहे हैं, क्या आप मुझे महात्मा गांधी की हत्या के मामले में गिरफ्तार करने के लिए आए हैं? गिरफ्तार किया गया और उनको गिरफ्तार करके दिल्ली ले जाया गया। स्पेशल जज आत्माराम, जब वो लाल किले की में कोर्ट लगी थी, स्पेशल कोर्ट लगी थी, ट्रायल कोर्ट, और उसके अंदर सुनवाई हुई थी। जिन नौ लोगों पर आरोप लगे थे महात्मा गांधी की हत्या के, जिनके अंदर विनायक दामोदर सावरकर थे, उन पर चार आरोप लगाए गए थे, चार बात कही गई थी और गवाह थे उसके अंदर दिगंबर बड़गे। लेकिन विनायक दामोदर सावरकर ने अपनी पैरवी खुद की, अपनी पैरवी खुद अदालत के अंदर, यानी कि उनके कोई वकील नहीं थे। एक पुस्तक है उसके अंदर आप पढ़ सकते हैं, फ्रीडम एट मिडनाइट एक किताब है जिसके लेखक हैं, जिसको लिखने वाले हैं डोमिनियर लेपियर और लैरी कॉलिंस। इस किताब के अंदर वो सब कुछ है जिसके अंदर की महात्मा गांधी की हत्या और उसके बाद में जो नौ दोषी आरोपी बनाए गए और उनमें से सात को सजा होना, एक का सरकारी गवाह बनना और विनायक दामोदर सावरकर का इसके अंदर दोष मुक्त होना, बाइज्जत बरी होना और एक दोषी का जो जिनको दोष लग गया उनका बाद में हाई कोर्ट से बरी होना, शंकर किस्तैया। गांधी जी की हत्या के कुछ दिन पहले, महात्मा गांधी की हत्या से कुछ दिन पहले ये कहा गया था, जो सरकारी गवाह बने, सरकारी गवाह ने कहा, दिगंबर बड़गे जो सरकारी गवाह बने, दिगंबर बड़गे ने चार जो आरोप लगाए थे वीर सावरकर, दामोदर सावरकर पर, और उसमें लगाया गया था कि गांधी की हत्या से 15-16 दिन पहले nathuram godse और नारायण आप्टे और दिगंबर बड़गे खुद कहते हैं वो भी उसके अंदर थे, उनकी मुलाकात होती थी सावरकर के से निवास, उनके सावरकर से उनके निवास पर। इसके साथ साथ आरोप लगाया कि सावरकर ने ही हथियार उपलब्ध कराए। बड़गे ने यह आरोप भी लगाया कि सावरकर ने यह कहा कि लक्ष्य पूरा करना है। ये तमाम चार प्रकार के अलग अलग जो उन पर आरोप लगे थे। और सरकारी गवाह बड़गे के इन आरोपों पर जब सावरकर ने अपना पक्ष रखा तो उनकी दलील के सामने वो सारे आरोप फीके साबित हुए, यानी कि वो सारे जो आरोप लगाए गए थे वो गलत साबित हुए। इसके साथ साथ प्रमुख बात यह थी कि किसी भी मामले में किसी को अगर दोषी ठहराया जा सकता है या सजा दी जाती है तो उसके लिए स्वतंत्र गवाह की आज भी होता है, इंडिपेंडेंट विटनेस आज भी कहे जाते हैं। लेकिन इस मामले में क्योंकि किसी प्रकार का सरकारी गवाह नहीं था तो इस हिसाब से विनायक दामोदर सावरकर को दोषमुक्त कर दिया गया। और सबसे प्रमुख बात यह है कि आज तक भी उस मामले में सरकार ने किसी भी उच्च न्यायालय में कभी कोई अपील नहीं की, जो संदेहास्पद बन जाता है, सारे मामले को संदेहास्पद बनाता है। जो दामोदर सावरकर ने भी कहा था कि किसी कॉन्सिक्वेंसी के चलते, किसी साजिश के चलते उनको इसके अंदर एक्यूज बनाया गया है। ये पुरानी जो घटनाएं हैं ये इतिहास के पन्नों में दर्ज होती हैं और जब जब कभी समय होता है उस समय इनको याद किया जाता है, क्योंकि आज के दिन, आज से 75 साल पहले महात्मा गांधी की हत्या के दोष में nathuram godse को फांसी की सजा दी गई थी, नारायण आप्टे को फांसी की सजा दी गई थी। बाकी के पांच दोषियों को, जो पांच आरोपी थे, जो दोष जिन पर लग गया था, उनको उम्र कैद की सजा हुई, जिनमें से एक को बाद में बरी किया गया। और दामोदर सावरकर इस सारे मामले के अंदर बाइज्जत बरी हुए, निर्दोष साबित हुए, उन पर कोई दोष साबित नहीं हो पाया। वैसे महात्मा गांधी जी की जो हत्या हुई उसके बाद के अंदर भी जो सब कुछ चला और यह आज तक जो चर्चा होती है, सबसे पहले प्रमुख ये बात भी आती है, nathuram godse की वो पुस्तक भी आप पढ़ सकते हैं, आपने पढ़ी भी होगी कुछ लोगों ने, कि मैंने गांधी की हत्या क्यों की। ये तमाम क्योंकि इतिहास की ये घटना है और हमेशा ये याद की जाती है। और आज क्योंकि वो दिन था जिस दिन महात्मा गांधी जी की हत्या के दोष में, हत्या के आरोप में फांसी की सजा दी गई थी nathuram godse और नारायण आप्टे को। Desh Rojana की कई अलग अलग सीरीज है जिसके अंदर हम आपको बताया करते हैं ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में। तो आज हमने आपसे बात की महात्मा गांधी की हत्या और उनके हत्या के दोषी, हत्या के आरोपी nathuram godse और नारायण आप्टे को जो आज के दिन फांसी दी गई। इस वीडियो के अंदर जो दिए गए तथ्य, जिसके अंदर हमने बताया कि दामोदर सावरकर किस प्रकार से बरी हुए और सारे घटनाक्रम के पीछे क्या था, किस प्रकार की बात चली, कैसे कैसे किन लोगों पर आरोप लगे, आप हमारी इन बातों से कितना सहमत है कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.